फॉलो और वेल्कम फ्रेंड्स QBasic के उपर एक पहली वीडियो मैंने create की थी जिसमें आपको बताया था किस तरीके से commands आप execute कर सकते हैं अगर आपने QBasic अप्र दाउनलोड नहीं किया Google पर जाएए सर्च किजिए QB6 free download और download करके extract कर लिजएगा फिर आप QBasic को use कर पाएंगे चलिए आपको अगला command बताता हूँ कि किस तरीके से use करेंगे ठीक है तो चलिए start करते हैं दो commands का combination हम use करेंगे CLS जानी कि पुराना output clear करने के लिए CLS command use करते हैं अब हम यहाँ पे लिखने वाले हैं input आपको पता है python के अंदर input जो है by default string type की value लेता है अब यहाँ पर अगर मैं लिख देता हूँ what is your name तो यह question हो गया what is your name और यहाँ question mark लगा दिया मैंने और question mark लगा करके क्या करूँगा डविटेट को close करूँगा ठीक है अब दिखिए अब यहाँ पे आपको दिया तो semi colon ही आपको देना यह भी आपको ध्यान रखना है ठीक है ना यहाँ पर लिख दिया name और पर name लिखने के बाद यहाँ पे dollar sign लगा देते हैं enter करके नीचे आते हैं ठीक है आप दिखे आप यहाँ बिल्कुल चाहिए और यहां लिख देंगे age ठीक है और age लिखने के बाद यहां लगा देंगे इस तरीके से कर देंगे चलिए आगे बाते हैं अब यहां पर क्या लिखता हूं यहां पर लिख देता हूं लाइक चलिए माली यह दो ही चीज़ हमको लिखना हो तब क्या करेंगे तो यह दो चीज गरके यहां लगा देंगे समी कोलन और यहां पर एज दे देंगे फिर बार इस तरह के से डॉलर लगा दिया है आप देख सकते हैं अब क्या करना है अब हमें एंटर करना है enter कर दिया, हमारा यह हो चुका है अब यहां से run करवाने के बारी है, तो इसको run करवा लेते हैं ना, तो इसको 5 करके आप run करवा सकते हैं, ठीक है, यहां से ok करेंगे, यह run हो जाएगा, और run होते ही, देखिए, यह किस तरीके से print हो कर आएगा, इसमें थोड़ा time लगता है, और फिर यह run हो जाता है, ठीक है, तो आपको थोड़ा सा wait कर लेना होगा, और wait करने के बार यह दिखेंगे, तो यह run भी हो जाएगा, clear, तो देखिए, यह run हो रहा है, और जैसे ही run होता है, तो आपको दिखाई पड़ेगा, च्या क्या चीज़ें, यहां पे print होगी, तो यहां पे देख सकते हैं, लिखा हुआ आ रहा है, what is your name, तो अपना नाम एंटर करता हूँ, s-u-r-a-z, ठीक है, उसके बाद एंटर कर देता हूँ, अब कह रहा है, what is your age, 33, यहां पे एंटर कर दिया, देखिए, name और age दोनों ही print हो गया, तो इस तरीके से आपको use करना है command को, ठीक है न, उमीद करता हूँ, बात समझ जाई होगी, देखिए, यह सारी चीजे black and white में print हो रहेंगे, लेकिन हम यह चाहते हैं, कि यह color में print हो, तो color में print करने के लिए हम क्या कर सकते हैं, तो color में अगर आपको यह print करना है, तो बहुत आसान है, ठीक है, मैं बताता है 12, 12, ठीक है, यहाँ पर दे दिया 12, और यहाँ पर color दे देता हूँ, तो यह color दे दिया 4, अब यह code है, ठीक है न, और यहाँ पर print करवाएंगे, तो print क्या करवाएंगे, तो print करवाता हूँ मैं, क्या print करवाना है, आपको जो हमने पहली बार print कराया था, वही चीज हमें print करानी है ठीक है ना इसके पहले मैंने जो अभी print कराया what is your age और name जो print कराया था बिल्कुल वही चीज आपको print करवानी है यहां पर termination दे करके दे देता हूं name और name लिखने के पर यहां लगा देता हूं dollar तो यह हो गया एक काम ठीक है ना और यह करने के पर यहां से फिर terminate कर देंगे फिर दूसरा हमारा age था तो यहां लिकूँगा your age और your age जो है यह हम लिखेंगे डवलेटेट कॉमा में तो यह ध्यान देना आपको डवलेटेट कॉमा जरूर लगाना है तो यह डवलेटेट कॉमा इस तरीके से डॉलर शाइन लगा दिया है ठीक है ना और अब यहां पर मैं प्रियोग करने वाला हूं एंड कमांड क्या करूंगा एंड कमांड को प्रियोग किया मैंने यहां पर देख सकते हैं command भी मैंने लगा दिया है ठीक है तो अब यह end क्या करेगा इसको end करेगा अब यहां से 5 प्रेस करता हूं और यहां से enter करता हूं तो आप देखेंगे कि यह command execute होने लगा है अब थोड़ा सा time तो यह लेता ही है आप जानते ही है और यहां पर आप नाम अब देखिए यह देखिए यह color change हुआ कि नहीं हुआ देखिए यह red color में आ गया देख सकते है ना your name और age दोनों ही print हुआ है लेकिन यह red color में आ रहा है यानि कहीं changes हो रहा है किसी के अंदर थोड़ा सा change किया मैंने देखिए यहां पर CLS कर दिया screen की size 12 लग दी और यहां loop ल लाएंगे यानि loop पहले एक वाला 4 फिर दो वाला 3 वाला 4 वाला 5 वाला 6 वाला 7 वाला 8 वाला 9 वाला 10 वाला ऐसे करके 15 तक चलेगा और यह लिखा हुआ 3 पर जैसा कि देख सकते हैं यह sky blue है ठीक है और यहां पर देखिए 4 पर मैंने क्या किया था red color आ रहा था तो 4 पर red color ही आ रहा है ऐसे ही करके 15 तक अलग अलग colors आ रहे हैं देख सकते हैं आप न तो उम्मीद करता हूं यह commands आपको समझ में आए होंगे ठीक है अगर commands समझ मे आए हों तो वीडियो को शेयर कीजिएगा लाइक कीजिएगा हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा थैंक्यू पर वाचिंग दिस वीडियो